नमस्कार, कृषि दर्शन कार्यक्रम में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। हमारे प्रदेश का किसान एवं बागवान कृषि एवं बागवानी दोनों ही क्षेत्रों में अग्रणी एवं सराहनीय कार्य कर रहा है। किसान बागवान भाइयों, आज हम बात करेंगे सरंक्षित खेती को लेकर के कि बागवानी में किस प्रकार सरंक्षित खेती की जा सकती है। इस विषय पर चर्चा करने के लिए हमने अपने आज कार्यक्रम में विशेष रूप से आमंत्रित किया है डॉक्टर शिवाली ठाकुर जी को। डॉक्टर शिवाली, आपका कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
दर्शकों, हम आपको बताना चाहेंगे कि डॉक्टर शिवाली बागवानी निदेशालय में विषयवाद विशेषज्ञ के पद पर कार्यरत है और जैसा कि आप सभी को यह विदित है कि इस कार्यक्रम के माध्यम से जो भी विषय हम चर्चा के लिए लाते हैं उस पर संपूर्ण एवं सटीक जानकारी अपने विशेषज्ञ के माध्यम से दिलाने की कोशिश करते हैं। और आज का बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है जिसे हम प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन भी कहते हैं और हम चाहेंगे कि डॉक्टर शिवाली जो भी आपको जानकारी देंगे उसका आपको अवश्य लाभ होगा। डॉक्टर साहब, हम सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगा, हम बात कर रहे हैं सरंक्षित खेती को लेकर के, तो इससे क्या अभिप्राय है?
जी। देखिए, सरंक्षित खेती में आने से पहले मैं थोड़ा सा जिक्र करना चाहूँगी कि जैसे हमारे देश प्रदेश में जो है अधिकतर पॉपुलेशन है वो खेती कर रही है और हमारे प्रदेश में चाहे हमारे आप देवी देवताओं की देन समझिए कि सभी जलवायु क्षेत्र जो हैं वो हमारे प्रदेश में उपलब्ध हैं, तो और कई प्रकार की जो है फसलें इसमें उगाई जा सकती हैं। हमने पिछले कई दशकों में देखा है कि जो हमारा देश है, हमारे प्रदेश में बहुत तरक्की हुई है और तरक्की के साथ साथ पॉपुलेशन भी बहुत बड़ी है, इंडस्ट्रियलाइजेशन हुई है, जिसकी वजह से जो कृषि योग्य भूमि है वो सिमट कर रह गई है।
जी। जी।
तो ये भी एक जो किसान के सामने समस्या है, तो इससे जूझना पड़ रहा है। और दूसरा, मौसम संबंधी मार जो है वो किसानों को झेलनी पड़ रही है। जैसे आ, मौसम संबंधी कई बायोटिक फैक्टर्स और एबायोटिक फैक्टर्स, जिसे हम जैविक और अजैविक कारक भी कहते हैं।
जी।
अजैविक कारक जैसे तेज़ बारिश का होना, एकदम से तेज़ गर्मी, सूखा पड़ना, ओलावृष्टि हो जाना, इस प्रकार के कारण।
जी।
और फिर जैविक कारक जिसे हम बायोटिक फैक्टर्स भी कहते हैं, जैसे बीमारी लगना, की, कीट का कोई प्रकोप होना आदि, इन सभी समस्याओं से जो है हमारा किसान वो है जूझ रहा है।
जी।
आ, हम जानते हैं कि जो किसान है हमारा वो खुले में खेती करता है, तो इन समस्याओं से, मौसम की मारों से झेलनी पड़ती है।
जी। जी।
तो अब किसान को ऐसा विकल्प चाहिए जो हमारे जो ये समस्या है किसान उससे छुटकारा पा सके।
जी।
तो सरंक्षित खेती एक ऐसी खेती है, ऐसी टेक्निक है जो जिसमें जो है सूक्ष्म जलवायु की, फसल की सूक्ष्म जलवायु यानी माइक्रो क्लाइमेट को नियंत्रित करके किसान जो है पूरा वर्ष भर अपनी फसल को उगा सकता है।
जी।
तो हम ये कह सकते हैं कि अब कोई सरंक्षित खेती यानी प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन को अगर हमारा किसान अपनाता है तो मौसम कोई मायने नहीं रखेगा।
जी।
वो जब चाहे, जैसे चाहे और जिस समय चाहे हमारा किसान जो भाई है, बहन है, वो जो है फसल उगा सकता है।
डॉक्टर शिवाली, आपने तीन फैक्टर्स की बात करी। एक तो लैंड होल्डिंग्स कम होती जा रही है, एक अनावश्यक और जो असामयिक जो हमारा मौसम है उसका बदलना।
जी। जी।
तो डॉक्टर साहब, एक प्रश्न जो मेरे जहन में आया है, जैसे कि हमारे प्रदेश की भौगोलिक परिस्थिति है, यदि हम ज्योग्राफिकल कंडीशन से देखें तो कहीं हाई अल्टीट्यूड, कहीं मिड, ऊंचे पर्वतीय क्षेत्र, मध्यम और मैदानी, तो क्या ये जो प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन है ये क्या सभी क्षेत्रों में संभव है?
जी। जी हाँ, बिल्कुल आपका बहुत ही आ, ये वाजिब प्रश्न है अनिल जी। आ, ये किसी भी कोई मध्यमवर्ती क्षेत्रों हमारे मैदानी इलाके हों, कहीं पर भी ये जो है हम सरंक्षित खेती को हमारा किसान जो है वो अपना सकता है।
जी।
तो डिफरेंट इसकी संरचनाएं हैं, इस पर हम आएंगे बाद में।
जी जी।
तो
डॉक्टर साहब, जो दूसरा महत्वपूर्ण फैक्टर जो इसमें आता है वो उपयोगिता, क्या उपयोगिता रहती है?
जी देखिए, इस जो सरंक्षित खेती है इसको अपनाकर जो है किसान को बहुत फ़ायदे हैं। जैसा कि मैंने अभी कहा कि इससे जो है हमारे किसान को मौसम की मार झेलनी नहीं पड़ेगी।
जी बिल्कुल
वो जब चाहे जैसे चाहे खेती कर सकता है और पूरा वर्ष भर जो है वो अपनी फसल को उगा सकता है। तो ऑफ सीजन, अभी पहले जो फसल जब वो खुले में खेती करता था, ट्रेडिशनल खेती करता था, तो उसकी जो फसल होती थी चार से छः महीने की होती थी। लेकिन अब प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन को अगर वो अपनाता है, सरंक्षित खेती अगर वो करता है, तो पूरा साल भर वो अपनी फसल उगा सकता है और ऑफ सीजन में अपनी फसल को मार्केट में लाकर वो अच्छे दाम जो है हमारा किसान आ, कर सकता है।
कर सकता है।
फिर दूसरा कि सरंक्षित खेती के अंदर उगाई गई जो फसल है एज कंपेयर टू खुले में वो खेती करता है, जो उसकी क्वालिटी है, जो उसकी गुणवत्ता है फसल की, वो प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन के अंदर जो है वो ज़्यादा होती है।
जी।
गुणवत्ता अच्छी होगी तो आपका जो पैदावार है वो भी बढ़ती है।
जी।
ये प्रूव्ड है कि जो प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन के जैसे आप कोई भी फसल लगाते हैं बाहर उसकी पैदावार कम होती है, लेकिन जब हम सरंक्षित खेती में करते हैं तो उसकी पैदावार बढ़ती है।
जी।
तीन से चार गुना तक उसकी जो प्रोडक्शन है वो बढ़ जाती है।
जी।
तो उसकी पैदावार जब बढ़ी तो उसकी जो है आमदनी भी, नेचुरल सी बात है, दुगनी तिगनी उसकी आमदनी भी होगी।
जी।
फिर तीसरा आता है, हम देख रहे हैं कि जो एक एक ज्वलन इशू है हमारा, जो है बर्निंग इशू है पानी की समस्या का। पानी की समस्या, जो हमारा वाटर टेबल है वो बहुत नीचे चला गया है स्तर उसका।
जी।
तो सरंक्षित खेती को अपनाकर इसमें पानी की भी बचत होती है।
जी।
इसमें हम ड्रिप इरिगेशन सिस्टम और का इस्तेमाल करके पानी की खपत को 60 से 70 परसेंट तक जो है खपत इसमें कम होती है, कम होती है।
ठीक कम हो सकते हैं। जी।
फिर एम्प्लॉयमेंट जनरेशन का भी जो प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन है, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन का भी बहुत एक अच्छा साधन है। इससे जो है हमारे एक हज़ार स्क्वायर मीटर का अगर पॉली हाउस है तो उसमें दो से तीन लोगों को रोज़गार मिलता है।
जी।
तो इससे लोगों की जो है एम्प्लॉयमेंट भी हो रही है।
जी।
तो इस प्रकार से ये सभी, और फिर एक और फ़ायदा है, जो खुले में खेती करता है तो मौसम संबंधी मार, जैसे अभी हमने जिक्र किया, तो मौसम संबंधी मार पड़ती है तो बीमारियों और कीटों का प्रकोप भी बहुत ज़्यादा होता है।
जी बिल्कुल। जी।
तो जिसकी वजह से आपको दवाइयों का स्प्रे करना पड़ेगा, इंसेक्टिसाइड्स, फंजीसाइड्स का स्प्रे करना पड़ेगा, तो इसमें प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन में हमारे स्प्रे भी कम हो जाते हैं।
जी। जी।
तो केमिकल्स कम यूज़ हो रहे हैं, तो हम इस जहर मुक्त खेती भी इससे हो सकती है की तरफ एक कदम है ये।
जी और जी और वैसे भी आजकल ऑर्गेनिक फ़ार्मिंग की तरफ़ जो है ज़्यादा बढ़ा जा रहा है।
जी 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 हाँ जी।
जी जी। डॉक्टर साहब कौन कौन सी संरचनाओं का प्रयोग इस संरक्षित खेती को करते समय किया जाता है?
देखिए, इसमें बहुत सी संरचनाएँ हैं जो हम यूज़ इसमें कर सकते हैं, जैसे पॉली हाउसेज हैं। पॉली हाउसेज में हम, पॉली हाउसेज क्या है, एक जीआई पाइप का बना हुआ ढांचा है जिसे पॉलीथीन शीट से ढका जाता है, वो पॉली हाउस हुए हमारे।
जी।
और इसमें जो है 200 माइक्रोन की जो पॉली हाउस है वो शीट का इस्तेमाल किया जाता है। इसकी कई क्वालिटीज़ है जो पॉलीथीन शीट है, जैसे एंटी ड्रिप होती है।
जी।
हम अक्सर देखते हैं कि पॉली हाउस लगाए होते हैं लोगों ने, और लेकिन उसमें जो पानी है रिश्ता जाता है छत से, पॉली पॉलीथीन शीट से पानी रिश्ता जाता है, वो आपकी फसल पे गिरता है, जिससे वो जो फसल है वहाँ पर जितने एरिया में पानी पड़ता है तो वो मर जाती है।
जी।
लेकिन अगर हम पॉलीथीन शीट भी अच्छी गुणवत्ता वाली चुनेंगे, एंटी ड्रिप जिसे हम कहते हैं, तो वो इस समस्या से भी उसको निदान मिलता है।
जी।
तो पॉली हाउस ये इस प्रकार का होता है। तो इसमें कई पॉली हाउसेज भी कई तरह के होते हैं, जैसे फ़ैन एंड पैड सिस्टम है। फ़ैन एंड पैड सिस्टम हमारे मैदानी इलाकों के लिए ये ज़्यादा जो है लाभदायक है।
कारगर सिद्ध होते हैं। जी।
जी। और दूसरा है ये आपका नेचुरली वेंटिलेटेड सिस्टम।
जी।
इसमें नेचुरली वेंटिलेटेड सिस्टम हमारे जो मध्यमवर्ती जो हमारे क्षेत्र हैं वहाँ के लिए ये ज़रूरी है।
जी।
तो जो फ़ैन एंड पैड सिस्टम हमने मैदानी इलाकों के लिए बताया, तो इसमें लगभग ये थोड़ा कॉस्टली है, इसमें ज़्यादा लागत होती है।
जी।
तो ये लगभग अगर 1000 स्क्वायर मीटर का जो हमारा किसान है वो तैयार करना चाहता है पॉली हाउस को, तो इसमें लगभग 17 लाख के करीब जो है वो खर्चा आता है, लागत आती है।
लागत आती है। जी। जी।
तो और नेचुरली वेंटिलेटेड सिस्टम है, इसमें जो है नेचुरली वेंटिलेटेड कहा गया हवादार, इसमें साइड में जो है साइड में जालियाँ लगी होती है पॉली हाउस के, और उससे जो है सुबह शाम उसका पर्दा खोल के, और जाली इसलिए लगी होती है कि हम जब पॉलीथीन शीट को चढ़ाते हैं तो उसमें हवा आ सके, लेकिन जो जाली का यूज़ किया जाता है उससे जो कीड़े मकोड़े जो है वो ना आ सके।
जी। जी। जी।
तो इस प्रकार से नेचुरली वेंटिलेटेड है, ये कम लागत से तैयार होता है।
जी।
जैसे 1000 स्क्वायर मीटर का किसान जो है वो पॉली हाउस लगाना चाहता है तो इसमें लगभग 11 से 12 लाख का जो है वो खर्चा आता है।
खर्चा आता है जी।
तो ये तो हो गया पॉली हाउस। फिर इसमें आता है shade net house.
जी।
Shade net house एक जाली गृह भी जिसे हम कहते हैं, ये उन पौधों के लिए जैसे हमने अक्सर देखा है कि हमारे नेशनल हाईवेज पे भी है जो फ्लोरिकल्चर से रिलेटेड जो है मटेरियल वहाँ पर मिलता है।
जी। जी।
जाली, वो छायादार जाली होती है, उसमें वो 50 परसेंट, सिक्सटी परसेंट, पैंतीस परसेंट की रेशो में आता है, यानी कि जो हमारी यूवी लाइट है उसको वो सूर्य की किरणों को वो पचा, अगर 50 परसेंट हम जाली यूज़ कर रहे हैं तो वो 50 परसेंट जो है वो सूर्य की किरणों को कट कर देता है।
जी। जी।
तो यानी कि जिनको आ, कम धूप चाहिए होती है उन पौधों के लिए बहुत ये लाभदायक है। और इसमें हम जो है अपने फूलों की पनीरी भी तैयार कर सकते हैं और फूलदार पौधे रख सकते हैं, उसके लिए भी लाभदायक है।
तो जो हमारा बागवान फ्लोरिकल्चर कर रहा है उसके लिए ये बहुत लाभदायक है।
फिर आता है walking tunnels, plastic tunnels.
जी।
Plastic tunnel जो है वो उसमें प्लास्टिक टनल कम लागत से तैयार होती है, 40 से पचास हज़ार का इसमें खर्चा आता है। और इसमें जो है हमारा किसान जैसे फूलों की पनीरी या सब्जी की पनीरी जो है वो लगाना चाहता है तो उस उसको ये प्लास्टिक टनल में प्रयोग में ला सकता है।
प्रयोग में ला सकता है। जी।
फिर आता है walking tunnel. Walking tunnel भी कम लागत से तैयार होती है, तो इसमें लगभग तीन लाख का खर्चा, पाँच से छः लाख का इसमें खर्चा आता है एक हज़ार स्क्वायर मीटर पे।
जी।
इसमें भी जो है वो फसल जो है कोई भी क्रॉप ले सकता है, चाहे वो फूल हो चाहे वो सब्जी हो, ये लगा सकता है। फिर इसी प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन के अंडर आता है एंटी हेल नेट्स, ओला अवरोधक जाली जिसे हम कहते हैं।
जी।
और जैसे कि मौसम की मार बहुत पड़ती है, ओलावृष्टि बहुत ज़्यादा होती है, तो ओला अवरोधक जालियाँ भी वो लगाकर पेड़ों में अपनी पेड़ों पर लगाकर अपनी फसल को जो है वो बचा सकता है, वहाँ पर इसका प्रयोग होता है और बहुत लाभदायक है ये।
जी। जी मैक्सिमम जो हमारे सेब क्षेत्र है वहाँ पर इसका प्रयोग। जी।
और फिर आपकी प्लास्टिक मल्च जैसे आती है, प्लास्टिक मल्च में प्लास्टिक मल्च होता है कि हम जो हमारा पौधा है उसकी रूट जोन की जो सतह है उसको हम कवर कर देते हैं।
जी। जी।
उससे जो है एक तो खरपतवार नहीं आते, वीड्स नहीं आते, और दूसरा पानी की भी बचत होती है।
जी। जी।
तो इस प्रकार से इसका यूज़ होता है, किया जा सकता है।
किया जा सकता है। जी। जी। डॉक्टर साहब, जैसा कि अभी हम बात कर रहे थे लैंड होल्डिंग्स बहुत घटती जा रही है और आपने कहा एक हज़ार स्क्वायर मीटर, क्या इससे कम जो मतलब स्क्वायर मीटर्स में भी पॉली हाउसेज को लगा सकता है हमारा किसान बागवान?
जी बिल्कुल, बहुत अच्छा प्रश्न किया ये। जी हाँ, ये किसान की मर्जी पे है और उसकी लैंड कितनी है उसके पास उस पर निर्भर करता है।
जी।
वो 100 स्क्वायर मीटर का भी अगर ग्रीन हाउस लगाना चाहता है या 250 स्क्वायर मीटर का भी, तो भी वो लगा सकता है।
जी।
पर आ, कोशिश की 250 स्क्वायर मीटर का अगर वो ग्रीन हाउस लगाता है तो वो उसको प्रॉफिट पॉइंट ऑफ व्यू से भी
जी।
जी बिल्कुल।
उसको सही होगा।
सही होगा जी।
और फार्मर अगर ग्रुप में करे, क्लस्टर में करे, अप्रोच करे, तो उसको मार्केट की भी सुविधा जो है वो अच्छे से वो मार्केट वो जो एस्टेब्लिश कर सकता है हमारा किसान।
जी। जी बिल्कुल सही। जी, विपणन संबंधी सुविधाएँ मिलती है।
जी जी जी।
डॉक्टर शिवाली, सरंक्षित खेती करते समय हमारा किसान बागवान किन किन बातों का ध्यान रखे?
देखिए, सरंक्षित खेती करते समय जो किसान है उसको कई बातों का ध्यान रखना पड़ता है। जैसे मिट्टी की जांच उसे अपनी करवानी चाहिए, जहां पर वो पॉलीहाउस लगाना चाहता है तो मिट्टी की जांच अवश्य करवाए।
जी। जी।
दूसरा कि वो जो हमारा पॉलीहाउस है किस स्थान पर वो बना रहा है, किस क्षेत्र के लिए वो बना रहा है, ये देखना बहुत ज़रूरी है।
जी।
और जिससे भी वो पॉलीहाउस बनाए किसान, वो कंपनी रजिस्टर्ड होनी चाहिए और जो पॉलीहाउस में सामान यूज़ हो रहा है वो बी I A standard का होना चाहिए।
जी। जी।
जैसा अभी मैंने कहा अनिल जी कि स्थान की का और क्षेत्र का ध्यान रखना चाहिए। तो जैसे मैदानी इलाके हैं तो उनके लिए फैन एंड पैड सिस्टम ज़्यादा ठीक रहता है।
जी।
हमारे किसान भाई बहनों ने, किसान जो हमारे बागवान हैं उन्होंने देखा होगा कि जो हमारा जैसे घर में कूलर होते हैं उसमें एक फैन लगा होता है और पैड सिस्टम लगा होता है, घास फूस का एक शीट लगी होती है, ठीक उसी प्रकार से इसमें उस चीज़ का यूज़ किया गया है।
जी। जी। जी जी। जी।
जो हमारी गर्म हवा है उसको ये बाहर निकालता है और अंदर जो हवा आएगी वो ठंडी करके भेजता है।
जी।
तो फैन एंड पैड सिस्टम का इसमें यूज़ है। और मैदानी इलाकों में जो दूसरा जो वो फसल चूज़ कर रहा है, जैसे उसने ग्रीन हाउस चूज़ कर लिया कि मैदानी इलाके में लगाना है, तो अब जो वो फसल लगाएगा वो भी मैदानी इलाकों वाली फसल उसे लगानी चाहिए।
जी। जी।
तो मैदानी इलाकों में जैसे रोज़ वो ले सकता है, जरबरा वो ले सकता है, प्लेन्स के लिए ये बेटर है।
जी। प्रयोग
हाँ जी। और दूसरा फिर हमारे जो जैसे मध्यमवर्ती क्षेत्र है, जैसे हमारे सोलन शिमला का एरिया है, तो यहाँ पर वो जो नेचुरली वेंटिलेटेड है वो वाले ग्रीन हाउस जो है लगाए लगा सकता है।
जी। जी।
तो इस प्रकार से वो चुनाव, सही चुनाव करे तो वो फायदेमंद होगा। तो यहाँ पर वो गुलाब लगा सकता है, अगर धूप अच्छी आती है तो गुलाब का वो फसल तैयार कर सकता है, कार्नेशन लगा सकता है, लीलियम लगा सकता है, ये सारी फसलें इसमें लग सकती हैं।
जी। लगाए
दूसरा ये तो फ्लोरिकल्चर का था, फ्लावर्स की थी, फिर वो सब्जी भी लगा सकता है, ऐसा नहीं कि सिर्फ वो फूल ही लगा सकता है।
जी। जी।
सब्जियों में भी वो आपने हमारे मार्केट में आती है लाल और हरी, आपने शिमला मिर्च देखी होगी, वो भी लगा सकता है, खीरे लगा सकता है।
जी।
तो इस प्रकार की फसलें वो ले सकता है।
जी।
फिर जगह की बात हम करते हैं, हमारे कुछ क्षेत्र ऐसे हैं जहाँ पर बर्फ़ बहुत ज़्यादा पड़ती है, ठंडे मरुस्थलीय हमारे कोल्ड डेजर्ट्स हैं, तो वहाँ के लिए कुछ अलग प्रकार के पॉली हाउसेज होते हैं।
जी। जी।
जैसे गेबल नुमा हुआ, क्विंसेट टाइप जिसे हम कहते हैं, वो उनका ढांचा इस प्रकार से बना होता है, उसकी जो छत होती है ऊपर से ऐसे गुलाई लेके होती है और नीचे जो है उसमें जाली का प्रयोग किया जाता है ताकि वो बर्फ़ पड़े तो उसके जो है वो उसको उसका लोड वो ले सके और उस पर ना टिके वो।
जी। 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 जी।
तो इस प्रकार के जो है वो पॉली हाउसेज जो है जहाँ बर्फ़ वाले इलाके हैं वहाँ पे वो बना सकते हैं।
जी। बना सकते
फिर हमारे कोल्ड डेजर्ट जैसे लाहौल, लेह, लद्दाख का एरिया आता है, वहाँ के लिए क्योंकि वहाँ तो बर्फ़ बहुत ज़्यादा पड़ी रहती है, तो वहाँ पर टेक लगे हुए पॉली हाउसेज हम कहते हैं।
हैं। जी। जी।
टेक लगे हुए यानी लीन टू पॉली हाउसेज।
जी।
ये पॉली हाउसेज ऐसे होते हैं जो आ, जो घर की दीवार के साथ लगकर बने होते हैं और ये दक्षिणी जो साउथ डायरेक्शन, जो साउथ हमारी डायरेक्शन है, दक्षिणी दिशा की ओर बने होते हैं।
जी। जी।
तो इससे जो है वो सूरज की किरणों का भरपूर उपयोग करके जो है हमारा किसान फसल वहाँ पर ले सकता है।
जी।
फिर और दूसरे आगे ट्रेंच पॉली हाउसेज जिसे हम कहते हैं, जो ज़मीन के अंदर बने होते हैं और सिर्फ जो उसकी छत होती है पॉली हाउस की वो ज़मीन से ऊपर होती है।
जी।
तो इस प्रकार से ज़मीन की अंदर की जो गर्मी को इस्तेमाल करके फसल का उत्पादन करते हैं।
जी।
तो इसमें जो हमारे लाहौल और लद्दाख वाले जो हमारे किसान हैं, उनका जहां दो महीने का जो फसल चक्र था वो बढ़कर छः से सात महीने का हो गया है।
जी।
तो इससे जो है वो बहुत अच्छी आमदनी जो है वो हमारा किसान कमा रहा है।
तो डॉक्टर शिवाली, आपके कहने का मतलब है कि जो आपने पहलू बताए, यदि इसका किसान बागवान ध्यान रखे तो वो एक अच्छी फसल को ले सकता है।
जी। जी। जी।
डॉक्टर साहब, जहाँ तक लाभ की बात है, किसान लाभ कैसे ले सकता है? हम बात इतनी हमने प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन, तो लाभ के लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
जी।
बहुत संक्षिप्त में मैम।
हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी। तो लाभ जो है किसान हमारे बागवान बागवानी विभाग, जो भी किसान इसका लाभ लेना चाहते हैं वो जिस भी ब्लॉक से संबंध रखते हैं वहाँ पे हमारे एसएमएस उद्यान विकास अधिकारी के कार्यालय हैं, उद्यान प्रसार अधिकारी, वहाँ जाकर वो जो है अप्लाई कर सकते हैं,
जी। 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 तो कहने का मतलब है कि संबंधित विभाग से संपर्क के उसका लाभ लिया जा सकता है।
संपर्क करके। जी जी जी।
डॉक्टर शिवाली, आप हमारे कार्यक्रम में आए, इतनी महत्वपूर्ण जानकारी आपने आज के विषय से संबंधित हमारे सभी दर्शकों को दी, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दर्शकों, हमें दीजिए अनुमति।
धन्यवाद।
नमस्कार।